खबरारी जनपत जोनपूर से जहां पर साइकुडो यूवक यूतियों के साथ में ठगी करने का मामला प्रकास में आ रहा है इस मौके पर उन्होंने जिला कारियाले में ग्यापन भी सौपा आईए देखते हैं हमारी ये चिंता जनक रिपोर्ट प्राइवेट लिम्टेट जो सिपा तिराहे के संचाली थे कंपनी थे उस सभी के इंपलाई हैं उस कंपनी का मैनेजर सिद्गार सिंग हम सभी लोग से जो है की फराट करके करीब पूरे जानपूर की गाओं के खड़े चार अजार मैलाओं से आच से दस लाग रुपे लेकर के फरार हो गया है और उसी के संदर में हम लोग आज तीन दिन से कोतवाली हम लोग 21 तारीक की रात में 12 बज़े कोतवाली जाकरके अपना एक अर्फायार देने के लिए मतलब भी लिखने के लिए वहाँ पर ग्यापन दिये अज दिन दिन से हम लोगो घुमाय जा रहा है कि आज होगा कल होगा संडे हैं मंडे हैं आप बताइए अगर इतना बड़ा अपरादी अगर वह 8-10 लाग रुपे लेके भाग जाता है और आप लोग इतना लेट करें करवाई करने में तो अगर किसी की जान जाती उसका जि हम लोग टोटल 45 इंपलाई उसमें काम करते हैं मैलाएं लगबग लगबग साड़े 4000 मैलाओं का पुछे जान पूर में हर गाउं में जा करके उनसे देड़स रुपे लेकर कि कोविट किट देने की नाम पर पर देड़स रुपे लिया गया और टोटल लगबग वह 8-10 ला रातो रात बोला कि हम ब्याच्चू को रेटाइन है जब हमारे इंपलाई जाके वहां चेक किये तो ब्याच्चू कोरणा वार्ड में नहीं मिला लाच्ट टाइम उसने मेरे पास रिकार्डिंग उपड़ी है उसने कुभूला आए कि नहीं कम्पनी फ्रॉड थी मैं सारा पैसा लेके भागा हूँ यहां से अगर आप लोगा F.I.R. या मेडिया के पैस नहीं जाते हैं तो मैं सबका पैसा लॉटा दूँँ इतना पैसा लेके गया है 15-20 लाग रुपए इतना लेके गया है और रिपोर्ट मांगने पे उसने फोटो गे जाला है क्या नाम है उसका